स्टूडेंट्स, हम विश्व की प्रमुख जनजातियों के बारे में अध्ययन कर रहे थे, जिसमें हमने पिग्मी, बुशमैन और एस्किमोज जनजाति के बारे में पढ़ा। आज हम ख़िरगिज़ जनजाति के बारे में अध्ययन करेंगे। ख़िरगिज़ जनजाति विश्व की प्रमुख जनजातियों में से एक है। यह जनजाति मध्य एशिया की प्रमुख जनजाति है। ख़िरगिज़ जनजाति के बारे में कहा जाता है कि यह मंगोलों और तुर्कों के सम्मिश्रण से उत्पन्न हुई जनजाति है। ख़िरगिज़ फारसी भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ होता है चालीस पुत्रियाँ। इस जनजाति के बड़े बूढ़ों का मानना है कि हजरत नूह के एक पुत्र था जिसका नाम ख़िरगिज़ था और बाढ़ आने के समय वह तुर्किस्तान में आकर रहने लगा। और ऐसा मानना है कि उसके चालीस पुत्रियाँ हुई जिनकी संतानें कालांतर में ख़िरगिज़ कहलाई। ख़िरगिज़ जनजाति के दो समूह हैं, कारा ख़िरगिज़ जो मध्य एशिया के उत्तरी पश्चिमी भाग में रहता है और दूसरा है ख़िरगिज़ कजाक जो स्टेपी मैदानों में निवास करता है। अब हम बात करेंगे ख़िरगिज़ जनजाति के निवास क्षेत्र की। मानचित्र में आप देख सकते हैं जैसा कि ख़िरगिज़ जनजाति का निवास क्षेत्र शेडेड एरिया से दिखाया गया है। यह जनजाति मध्य एशिया के विस्तृत पठारों और समीपवर्ती भागों में निवास करती है। इसके उत्तर में ओब नदी की प्रशाखाओं से लेकर दक्षिण की ओर पामीर के पठार तक है तथा पश्चिम में यूराल वोल्गा नदियों से लेकर यह तुर्क तुर्कमान प्रांत के कुछ भागों तक विस्तृत है। इसके दक्षिण में त्यानशान पर्वत स्थित है। तो इस प्रकार यह जो जनजाति है वह मध्य एशिया में विच्छिन्न रूप से पाई जाती है। यह संपूर्ण प्रदेश पठारी और उबड़ खाबड़ भी है। अब हम पिग ख़िरगिज़ जनजाति के विभिन्न बिंदुओं के अंतर्गत इसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इनके निवास क्षेत्र के भौगोलिक वातावरण की। यदि हम देखें तो मैंने आप जैसा कि आपको पहले भी बताया है कि यह संपूर्ण प्रदेश पठारी है और पहाड़ी है, उबड़ खाबड़ है। यहाँ पर त्यानशान लंबे पर्वतों की श्रृंखला है। शीतकाल में हिमपात होता है, ग्रीष्मकाल में कुछ वर्षा हो जाती है जो चारागाहों के विकास के लिए अनुकूल है। इसके दक्षिण पश्चिम में पामीर का पठार भी है। यहाँ पर वर्षा बस इतनी ही होती है कि वनस्पति के नाम पर केवल घासें ही उग पाई हैं। यहाँ पर झीलों की बहुत अधिकता है। बैकाल नामक झील यहीं पर स्थित है। वर्षा अधिक नहीं होती है। ग्रीष्म और शीत ऋतु का भी लगभग एक समान प्रभाव यहाँ पर पड़ता है। पार्श्ववर्ती पहाड़ियों के कारण यह क्षेत्र आंधी तूफानों से भी सुरक्षित है। खिरगिजों की अनेक प्रजातियाँ इसी प्रदेश में बसी हुई हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इनका जो भौगोलिक वातावरण है वो सामान्य है और यहाँ ये प्रकृति प्रदत्त संसाधनों पर ही निर्भर है। अब हम बात करेंगे इनके शारीरिक लक्षणों की।
ख़िरगिज़ जो जनजाति के लोग हैं, उनकी शारीरिक लक्षण जो है मंगोल प्रजाति से ही मिलते जुलते हैं। इनका शरीर जो है गठीला, सुडौल और मज़बूत होता है। इनके सिर के बाल काले होते हैं। आँखें छोटी तिरछी, नाक चपटा, चेहरा चौड़ा, मुँह छोटा, हाथ पाँव छोटे, चमड़ी का रंग भूरा मटमैला होता है। यह बहुत सारी बोलियाँ भी बोलते हैं। फारसी, अरबी, दक्षिणी साइबेरिया की भाषा के शब्दों का भी इनकी भाषा में समावेश है। तो इस प्रकार जो है इनका जो शारीरिक गठन है वो मंगोल शाखा से अधिक मिलता है। अब हम बात करेंगे इनके वस्त्रों के। तो जहाँ तक इनके वस्त्रों की बात हम करते हैं तो इनके जो वस्त्र हैं वो ज़्यादा आकर्षक नहीं कहे जा सकते हैं। ये शीत ऋतु में पशु चमड़े से बने मोटे अंगरखे पायजामे पहनते हैं, लंबे जूते होते हैं, चौड़ी आस्तीन वाले इनके लबादे होते हैं, सिर पर ये भेड़ के ऊन की भारी सी टोपी पहनते हैं, कमर पर कमर बंद बांधते हैं। ग्रीष्म काल में ये मोटे सूत के अंगरखे और लंबे कुर्ते पहना करते हैं। स्त्रियाँ विशेषतः सिर पर सूती पगड़ियाँ ही धारण करती हैं और उनके सिक्के और जेवर उनमें टके रहते हैं और वह लहंगा कुर्ता पहनती हैं और लंबा सा एक लबादा भी पहनने का उनमें रिवाज है। तो इस प्रकार इनकी जो वेशभूषा है वह बहुत ही सामान्य है। जो ये लोग जो लंबा सा चौगा पहनते हैं उसे कप्तान कहते हैं। यह टखनों तक लंबा गद्देदार कोट टाइप का होता है जिसकी बाहें चौड़ी और कॉलर सकरा और उठा हुआ होता है। तो इस प्रकार इनकी वेशभूषा बहुत ही सामान्य है। अब हम बात करेंगे इनके भोजन की। तो इनका भोजन जो है वो पूर्णतः पशुधन पर आधारित होता है। भोजन के रूप में ये भोजन के रूप में भोजन के रूप में ये मांस जो है ग्रहण करते हैं, अनाज का प्रयोग कम करते हैं, दूध, पनीर, मक्खन का प्रयोग करते हैं, चाय के भी शौकीन होते हैं। खट्टे दूध को सड़ाकर ये क्यूमिस नामक शराब बनाते हैं। तो इस प्रकार इनका भोजन का प्रमुख स्रोत पशुधन ही है। अब हम बात करेंगे इनके घरों की। तो जो ख़िरगिज़ जनजाति के जो लोग हैं इनके तंबू बनाते हैं, इनके तंबुओं को युर्त कहते हैं। ये गोल आकृति में होती हैं, इनकी दीवारें लंबाकार और छत गुंबदाकार होती है। इनकी ऊंचाई लगभग चार फुट होती है। अधिक ठंडी और खुले जगहों पर कई समूह नमदे के तंबुओं के स्थान पर सर्दियों में ठोस झोपड़ियाँ, जिन्हें हम कस्तू भी कहते हैं, उनका निर्माण कर लेते हैं और यह स्थानीय रूप से उपलब्ध निर्माण सामग्री के अनुसार ही झोपड़ियाँ बना लेते हैं। पहाड़ों की तलहटी में पत्थरों से और उत्तरी भाग में ये वनों की सीमा पर लकड़ी और छाल से अपनी झोपड़ियाँ बना लेते हैं। तंबुओं को लगाना, गिराना, ये सब काम स्त्रियों का किया जाता है, स्त्रियों द्वारा ही किया जाता है। तो इस प्रकार इनके जो घर हैं वो बहुत ही विशेष प्रकार के।
अब हम ख़िरगिज़ जनजाति के सामाजिक संगठन की बात करेंगे। तो यदि हम इनके समाज को देखें तो इनमें मुस्लिम धर्म की ही आस्था होती है। ये लोग समूह में रहते हैं। विवाह पूरे समारोह के साथ बड़ी धूमधाम से संपन्न हुआ करता है। अपनी प्राचीन मूर्ति पूजा को त्याग कर इन लोगों ने जो मुस्लिम धर्म अपनाया है, उसके अनुसार ही अब ये अनुसरण करते हैं। इनमें मृतकों के अंतिम संस्कार में बंधु बांधवों और संबंधियों के अलावा इष्ट मित्र और जाति के प्रमुख व्यक्ति भी अवश्य सम्मिलित होते हैं और मृत्यु होने पर घोड़े की बलि देने की इनमें परंपरा है। ये अन्य खाना बदोश की भांति ख़िरगिज़ लोगों में बस्तियों के तंबू और खेमों के पड़ाव होते हैं और इन्हीं के अंदर ये समूह में रहते हैं। इनका अधिकांश समय घोड़ों की दौड़, कुश्ती, गाने बजाने और शादी विवाह से संबंधित उत्सवों में ही व्यतीत होता है और इनका जो सामाजिक संगठन है वो सामान्य सा ही कहा जा सकता है। तो इस प्रकार ये जो ख़िरगिज़ लोग हैं, इनके रीति रिवाज बहुत ही अलग प्रकार के हैं। किसी भी ख़िरगिज़ की सामाजिक संपन्नता का आकलन जो है उसके पास जितने घोड़े हैं उनसे लगाया जाता है। यानी कहने का मतलब है कि ये उच्च कोटि के अश्वारोही होते हैं और जिस व्यक्ति के पास जितने अधिक घोड़े होते हैं समाज में उसका स्थान उतना ही उच्चतर होता जाता है। तो इस प्रकार इनका सामाजिक संगठन विशेष प्रकार का है। अब हम इनकी आर्थिक क्रियाओं के बारे में अध्ययन करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनकी जो मुख्य, इनका जीवन जो है घास आधारित चारागाहों पर है और पशुधन, पशुओं को चराना इनका मुख्य आर्थिक क्रिया है। ये पशुओं को चराने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर विचरण करते रहते हैं। मुख्य रूप से भेड़ बकरी, घोड़े, याक, ऊँट आदि पाले जाते हैं जो इनका प्रमुख पशुधन होता है। इनमें ट्रांसह्यूमन्स यानी ऋतु प्रवास की प्रक्रिया पाई जाती है। ऋतु प्रवास क्या है कि जब शीत ऋतु होती है तो ये अपने पशुओं को लेकर नीचे घाटियों में उतर आते हैं और विस्तृत रूप से शीतकालीन शिविर बनाकर उनमें रहते हैं। और जैसे ही ग्रीष्म ऋतु आती है तो यह अपने पशुओं को लेकर पुनः पुराने चारागाहों में यानी ऊँचे पहाड़ी भागों में चले जाते हैं। तो इस प्रक्रिया को ट्रांसह्यूमन्स कहा जाता है। ख़िरगिज़ जनजाति जो है ट्रांसह्यूमन्स के लिए विशेष तौर पर जानी जाती है। तो इनकी आर्थिक क्रिया पूर्णतः पशुधन पर ही आधारित है और इनमें से कुछ जो ख़िरगिज़ जनजाति के लोग हैं वो छोटे-छोटे भागों में कृषि भी करते हैं। चूँकि ये पुराने विचारों के हैं, पशुधन से इनको विशेष प्रेम है, तो ये पशुचारण करना ही अधिक पसंद करते हैं। अब बात करेंगे हम इन पर आधुनिकता के प्रभावों का। तो यदि हम देखें तो इनके जीवन में आधुनिकता का प्रभाव कम देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी अब धीरे-धीरे ये लोग अपने आप को बदल रहे हैं। इन्होंने आटा, जौ, कॉफ़ी ये खरीदना शुरू कर दिया है। इसके अलावा ये व्यापार करते हैं भेड़ों का, खाद्यान्नों का, वस्त्रों का, बर्तनों का, घोड़ों से वस्तु विनिमय करते हैं। तो इनमें वस्तु विनिमय की प्रथा पाई जाती है। अब कुछ भागों में ये गेहूँ और कपास की खेती भी करने लगे हैं, लेकिन इनके जीवन में बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं आया है, क्योंकि ये अपनी कठिनाइयों को दूर करने का उपाय न सोचकर केवल भाग्य के भरोसे ही बैठे रहते हैं। तो इस प्रकार स्टूडेंट्स ख़िरगिज़ जनजाति जो है अपनी अनेक विशेषताओं के लिए जानी जाती है और इस टॉपिक पर आप ऐसे टाइप का क्वेश्चन आंसर तैयार करेंगे। धन्यवाद।